हाँ जी दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Good morning. दो चार चैप्टर हो गए टोटल मिलाकर देखा जाए तो। पहला हमने किया बेसिक ऑफ फाइनेंस, कोई चैप्टर नहीं था। डेरिवेटिव किया, इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट किया, इसके अलावा फॉरेक्स किया, इसके अलावा इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट किया। अब और एक बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर लेके चल रहा है जिसका नाम है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं और सर एग्जाम में क्या, एग्जाम में आते ही आते हैं, तो आप इसको छोड़कर जा ही नहीं सकते। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट आपको किसी भी हालत में करना पड़ेगा। और सर स्कोरिंग क्या है इसका? 10 से 15 नंबर, 15 नंबर तक का टॉपिक यहाँ से कवर्ड होता है आपका। चैप्टर का नाम लिखिए मेरे साथ साथ, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। सर जी होता क्या पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, एक बार आप समझा देंगे तो फिर हम लोग स्टार्ट करें चैप्टर। बिल्कुल सही। और मुझे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर करना तो पड़ेगा। करना इसलिए पड़ेगा ताकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने, आपका यही पहला चैप्टर है, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं पता, बॉन्ड्स, स्टॉक्स, ये सब मुझे समझाना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा। पर पोर्टफोलियो को समझाने से पहले, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एटलीस्ट हम देख ले कि इसमें क्या-क्या कवर करने हैं, मतलब कितना पार्ट में कवर करना है, कितना टाइम लग जाएगा, ये सब कुछ देखना पड़ेगा हमको। तो पहले ये लिख ले कि कौन कितना कितना पार्ट है, इसको कितने पार्ट्स में हमको कवर करना चैप्टर। तो एक बार लिस्ट बन जाएगी ना तो फिर टाइम नहीं लगेगा। ठीक है सर, तो कितने पार्ट? सबसे पहले पार्ट नंबर वन, और पार्ट नंबर वन में हम कवर करेंगे मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी, जिसको हम क्या बोलते हैं, एमपीटी, मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी। तो सर ये थ्योरी है क्या? नहीं बेटे, थ्योरी एक थ्योरी है जिसपे पूरे के पूरे प्रैक्टिकल है। सर इसका मतलब, इसका मतलब ये थ्योरी वगैरह नहीं है, पूरा प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही है, वही हमको करना है। ठीक है, एक थ्योरी लिखी गई है कि किस तरह से पोर्टफोलियो का मैनेजमेंट करना चाहिए, किसी एक पर्सन ने लिखा है और उस पर्सन की थ्योरी हमें पढ़नी है। ओके, Part number 2, capital market theory, capital market theory CMT। Part number 3, arbitrage, सब फिर से आ गया आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी, जिसको हम क्या बोलेंगे बेटे, APT। Part number 4, efficient market hypothesis, जिसको बोला जाता है E M H। And last part number 5, portfolio rebalancing. पहले ना 6 पार्ट में हम करते थे, जिसमें एक होता था शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल, जो कि प्रैक्टिस मैनुअल से एक ही क्वेश्चन हुआ करता था, वो हटा दिया गया है, आपके स्टडी मटेरियल में तो है ही नहीं है। तो शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल हम नहीं करेंगे, ज़रूरत भी नहीं है, जब है ही नहीं कोर्स में तो क्यों करें। तो टोटल मिलाकर हमें कितने पार्ट्स में इस टॉपिक को, इस चैप्टर को ख़त्म करना, 5 पार्ट। ठीक है sir. Modern portfolio theory, capital market, arbitrage, efficient, इन 5 टॉपिक्स में से जो सबसे ज़्यादा टाइम लगना, सबसे ज़्यादा टाइम लगना है वो लगना है एमपीटी में और सीएमटी में। और सर बाकी जो क्लासेस है 3 4 5, तो बड़ी बड़ी मुश्किल से एक एक क्लास में ये ख़त्म हो जाएगा, एक दो एक दो क्लास में, मतलब इन तीनों में बहुत ही कम, 3 क्लास में ख़त्म हो जाएगा ये तीनों पार्ट। तो सर हम लोगों को जो मेहनत करनी है वो करनी है मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी पर और कैपिटल मार्केट थ्योरी पर। स्टार्ट करते हैं।
यहीं से स्टार्ट करेंगे, मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी। सर पोर्टफोलियो है क्या? हाँ बेटे डिस्कशन कर रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे टाइम दे दीजिए। तो लिखोगे मेरे साथ साथ पार्ट नंबर वन, मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी, जिसको हम क्या बोलते हैं, एमपीटी। और सर इस थ्योरी को जो लिखा है वो किसने लिखा है? इस थ्योरी को जो लिखा है उसका नाम है हैरी मार्कोविट्ज, हैरी मार्कोविट्ज। ठीक है, ठीक है सर, अब समझाओ क्या है। पहले एक बात बताओ, पोर्टफोलियो क्या होता है, पोर्टफोलियो होता क्या है? अब आराम से ना आपको बहुत बहुत टाइम तक मेरी बस बातें सुननी पड़ेगी। इट मीन्स, अ, सर हम लिखे बेटे, अभी लिखोगे नहीं, अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, अब समझना पड़ेगा आपको कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, बस सुनते जाना। सुनो मेरी बात को ठीक से। मान लो दो पर्सन है, एक का नाम है राम और एक का नाम है श्याम। दो पर्सन है, राम श्याम। सर इसके पास कितना पैसा? इसके पास मान लो दस लाख रुपए हैं और इसके पास भी दस लाख रुपए है। राम के पास भी दस लाख रुपए है, वो दस लाख रुपए को इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, सरप्लस फंड है। और श्याम के पास भी दस लाख रुपए है, वो, वो भी दस लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। राम का ये मानना है कि क्यों ना सारा की सारा पैसा आप रिलायंस में लगा सकते हो, कितना रुपए? दस लाख। और इसने सारा पैसा दस लाख रुपए रिलायंस में इन्वेस्ट कर दिया, सारा पैसा रिलायंस में इन्वेस्ट किया। लेकिन श्याम ने भी रिलायंस में लगाया, लेकिन सिर्फ तीन लाख रुपए लगाया। कुछ पैसे उसने और एक कंपनी में लगाए जिसका नाम था टिस्को, दो लाख रुपए लगाए। कुछ पैसे उसने बैंक में भी लगा दिए, एच डी एफ सी में एक लाख रुपए लगाया। कुछ पैसे का उसने गोल्ड भी खरीद लिया, दो लाख रुपए का। तो कितना होगा? तीन और दो पाँच और छः और दो आठ। और कुछ पैसे उसने फिक्स डिपॉजिट कर लिया, दस लाख। क्या राम ने भी दस लाख रुपए इन्वेस्ट किया? यस। क्या श्याम ने भी दस लाख इन्वेस्ट किया? यस। अच्छा, अगर मैं सवाल पूछूं कि कौन ज्यादा कमाएगा वो अलग मैटर है, मैं कौन ज्यादा कमाएगा वो बाद में सोचेंगे। मेरा बस आराम से सोच के बताना किस पर्सन का फंड मैनेजमेंट ज्यादा अच्छा है। राम जिन्होंने सारा पैसा रिलायंस में ही लगा दिया, श्याम जिन्होंने कुछ पैसा रिलायंस में लगाया, कुछ पैसा टिस्को में लगाया, कुछ पैसा एचडीएफसी में, कुछ पैसा गोल्ड में और कुछ पैसों का फिक्स डिपॉजिट किया। सवाल बड़ा सिंपल सा है कि बताइए राम का फंड मैनेजमेंट ज्यादा अच्छा है कि श्याम का फंड मैनेजमेंट ज्यादा अच्छा है? सर बेटे बिल्कुल कॉमन सेंस लगाओ, शायद आप आराम से जवाब दे सकते हैं कि सर श्याम का फंड मैनेजमेंट अलग अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि सर राम ने एक ही जगह लगा दिया रिलायंस में दस लाख रुपए। तो ठीक है जी, रिलायंस तो अच्छी कंपनी है बेटे, रिलायंस अच्छी कंपनी है, लेकिन हो सकता है एक साल बाद क्या हो जाए क्या मालूम। ऐसा भी तो हो सकता है क्या सहारा, सहारा का छोड़ दो, सहारा की तो मैं बात ही नहीं करूंगा। क्या सत्यम डूब गया? यस, सत्यम डूब गया। आपका विजय माल्या किंगफिश, वो एयरप्लेन किंगफिशर एयर, वो भाग गई। और भी बात करो और भी, तो किसी ने जब पैसा लगाया था सत्यम में, किसी ने पैसा लगाया होगा बहुत यस बैंक में, यस बैंक का तो चलो अच्छा शेयर है, तो क्या उन्होंने ये सोचा होगा क्या ये कंपनी बंद हो जाएगी? बिल्कुल नहीं। पर क्या बंद हो गई? हाँ, कुछ भी हो सकता भाई, पता नहीं कंपनी में क्या प्रॉब्लम आ जाए आज, नहीं तो कुछ समय बाद, कह नहीं सकते। तो सर तो ये तो किसी भी कंपनी में आ सकती है। हाँ, मान लो आपने रिलायंस में ही पैसा लगाया और रिलायंस में ही प्रॉब्लम आ गई तो आपका पूरा दस लाख बर्बाद। पर अगर आपने अलग-अलग जगह पैसा लगाया तो सर क्या अलग-अलग सारी कंपनी में तो प्रॉब्लम आ सकती है? बेटे ऐसे कैसे बोल सकते हो? प्रॉब्लम आती है, पर किस्मत इतनी भी खराब नहीं रहती कि जिन जिन कंपनी में पैसा लगाया सबकी सब में प्रॉब्लम आ जाए। क्या रिलायंस भाग सकता है? यस। क्या ये सब लोग एक साथ भाग सकते हैं? कैसे? इट मीन्स रिस्क, सिंपल सी बात है, रिटर्न की बात ही मत करो। रिस्क किसमें कम है, किसके फंड मैनेजमेंट में रिस्क कम है? सर कोई डाउट ही नहीं, श्याम। क्यों? क्योंकि श्याम ने क्या अलग-अलग जगह पैसा लगाया है? यस, इसने पोर्टफोलियो, इसी को पोर्टफोलियो बोलते हैं, बंडल ऑफ सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज का बंडल बनाया जिसमें रिलायंस का भी शेयर, टिस्को का भी, अंबुजा सीमेंट का भी, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का भी, हर कंपनी के शेयर बॉन्ड्स में पैसा लगाया, लेकर एक बंडल बना दिया जिसका नाम क्या हो गया? पोर्टफोलियो।
It means fund management of Shyam is better than fund management of Ram. क्यों? बिकॉज श्याम ने काम क्या किया, श्याम ने अलग-अलग जगह पैसा लगाया है, जिससे हम बोलते हैं डाइवर्सिफिकेशन। डाइवर्सिफिकेशन का मतलब समझते हो? डाइवर्सिफिकेशन का मतलब एक ही जगह पैसा लगाना कि अलग-अलग, अलग-अलग जगह पैसा लगाना। क्यों? क्योंकि रिस्क कम होता है। जबकि रिलायंस में एक ही जगह पैसा लगाओगे तो रिस्क ज्यादा होगा, कोई शक नहीं। हो सकता है रिलायंस, अ, राम ज्यादा कमा ले, रिटर्न ज्यादा, हाँ रिटर्न भी ज्यादा हो सकती है, रिस्क भी तो है। और हमारा जो टारगेट रहेगा पोर्टफोलियो में वो कमाना तो रहेगा, पर उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है रिस्क कम करो सर, रिस्क जितना रिस्क कम करोगे उतना अच्छा। ठीक है, यहां तक ओके सर। तो क्या होता है पोर्टफोलियो में? सर पोर्टफोलियो का मतलब बंडल ऑफ सिक्योरिटीज। पोर्टफोलियो का मतलब अलग-अलग जगह पैसा लगाओ, और अलग-अलग जगह पैसा लगाओ को हम क्या बोलेंगे इंग्लिश में? डाइवर्सिफिकेशन कीजिए। अगर डाइवर्सिफिकेशन करते तो क्या रिस्क क्या हो जाता? कम हो जाता। ठीक है, ये बात हमारे समझ में आ गई। तो बस खत्म हो गया सर। हम पोर्टफोलियो में पढ़ क्या रहे हैं? टाइम पास। जब हमको भी पता था, ये आपने बताया बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमको तो पहले से पता था कि अलग-अलग जगह पैसा लगाना है। और जब आपने लिखा उससे पहले ही हमने बोल दिया था कि श्याम अच्छा है, श्याम ने अच्छा काम किया है कि अलग-अलग जगह पैसा लगाया है। आपने हमको पढ़ाया क्या, ये तो हमको पहले से पता था। यस। और इसमें कितनी क्लासेस लगनी है? इसमें 35 क्लासेस लगनी है। तो 35 क्लासेस में आप क्या बताओगे सर, ये तो हमको पहले ही पता लग गया। एक बात बताओ, मैं आपको क्यों पढ़ा रहा हूं? क्या आपको पहले से पता है? हाँ। तो फिर मैं इसमें आपको क्या पढ़ाने वाला हूं, ये तो आपको पता है। बिल्कुल सही। अब समझने की कोशिश करेंगे कि हम आखिर क्या पढ़ने जा रहे हैं। जो हमको पहले से पता है अगर वही पढ़ने जा रहे हैं तो ऐसी पढ़ाई का क्या मतलब। अब सुनो, ठीक है, मुझसे क्यों पूछ रहे हो? मैं ये भाई साहब से पूछता हूँ, क्या नाम है इनका? मार्कोविट्ज। मैं पूछ रहा हूँ मार्कोविट्ज साहब, आपने नाम लिखा है मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी, ये आप ही ने लिखा है? मार्कोविट्ज ने मैं बोला हाँ मैंने ही लिखा। मैंने कहा साहब पोर्टफोलियो में आप क्या पढ़ाना चाहते हो? यही ना कि अलग-अलग जगह पैसा लगाना, वो तो लगा दिया, खत्म, बस यही तो था पोर्टफोलियो। अब मुझे मार्कोविट्ज समझाने की कोशिश करता, बेटे सुनना ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये यहां सुन लिया तो फिर ये थ्योरी आपकी खत्म हो जाएगी। अब मार्कोविट्ज साहब क्या बोल रहा है सुना, मार्कोविट्ज मुझसे बोल रहा है, पवन सर, बोले अब सुनो कि मैंने क्या लिखा इस थ्योरी में। अब बेटे वो मुझे समझा रहा है, मैंने कहा समझाइए। बोले पहले तो इसको रफ करो। चलो जी रफ कर देते। बोले ठीक। मैंने कहा हाँ जी समझाइए, अलग अलग जगह पैसा लगाना। बोले अब मेरी बात सुनो। अब मुझे मार्कोविट्ज समझा रहा है।
बोले मान लो ये एक पर्सन है, ठीक है, नाम तो देना ही पड़ेगा, जिसका नाम क्या देता हूँ, राम। और बोले राम के मार्कोविट्ज समझा रहा, मार्कोविट्ज ने ये जो थ्योरी लिखा है ना, मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी, वो समझाने की कोशिश कर रहा कि आखिर उसमें ये क्या लिखा है उन्होंने। बोले राम के पास बड़ा सारा पैसा है, हमने कहा ठीक है बहुत सारा पैसा है। और बोले राम क्या कर रहा है, राम बैंक जा रहा है। सर कितना रुपए है, बड़ा सारा बोलते हो, एक लाख रुपए। और राम बैंक गया, बैंक, और यहाँ राम को पंद्रह परसेंट की कमाई होने वाली है, फिफ्टीन परसेंट। एक लाख का पंद्रह परसेंट कितना होता है सर, एक लाख का पंद्रह परसेंट नहीं दस परसेंट ले लो यार, टेंशन खत्म, दस परसेंट। तो एक लाख का दस परसेंट हो गया दस हजार रुपये। राम की खुशी का ठिकाना नहीं है। क्यों खुशी का ठिकाना नहीं है? क्योंकि राम को पता है कि ये जो मैं बैंक में जमा कर रहा हूँ एक लाख रुपए, इस पे मुझे दस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। तो एक लाख का दस परसेंट कितना हो गया सर जी, दस हजार रुपये इंटरेस्ट मिलेगा। राम खुश। बस क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं, ये जो दस हजार रुपये ये पक्का मिलेगा, पक्का कि रिस्क है? क्या ये दस हजार रुपये कम ज्यादा हो सकता है, या फिर पक्का है कि दस हजार रुपये मिलेगा ही मिलेगा? क्या ऐसा भी हो सकता है जीरो मिले, बैंक वाला हाथ खड़ा कर दे, बोले नहीं ये पैसे एक साल बाद, या फिर बैंक वाला खुशी का ठिकाना नहीं, बैंक वाला बोलता लो एक लाख रुपए जमा किया था ना, पचास हजार ले लो। क्या ऐसा बोल सकता? नहीं। जनरली क्या होता है, जनरली सर बैंक में हमको पक्का पक्का मिलता ही है। It means यहां रिस्क है कि नहीं है? नहीं है। इसको क्या बोला जाता था? इसको बोला जाता है risk free rate, risk free. क्या मार्केट फ्लक्चुएट होता है डेली? निफ्टी सेंसेक्स में तो डेली चेंज होता है, तो क्या इसमें भी चेंज होता है? नहीं होता, इसलिए इसका नाम क्या है? Risk free. ठीक है, यहां तक बिल्कुल बहुत अच्छे से चल रहा है। राम की खुशी का ठिकाना नहीं, राम को पक्का मालूम है क्या कि बैंक में पैसा जमा करूंगा तो दस हजार रुपये मिलेगा मिलेगा। अब मार्कोविट्ज साहब आए और मार्कोविट्ज साहब किसको बोले? राम से। बोले राम राम क्या कर रहे हो? बोले मैं बैंक में पैसा जमा कर रहा हूं और बैंक में पैसा जमा करूंगा तो मुझे दस हजार मिलेगा ही मिलेगा। बोले आप बैंक में क्यों कर रहे हो साहब, आप किस लेवल कहाँ हो, किस जमाने में जी रहे हो, कहाँ बैंक वैंक में एफडी करवा रहे हो, टाइम पास क्यों कर रहे हो सर? राम आप मार्केट में पैसा लगाओ, शेयर मार्केट में पैसा लगाओ, आपको तो ज्यादा मिलेगा। राम कहते क्या बात कर रहे हो? बोले आप ढूंढो ना कहीं। बोले है तो। अब देखो राम भी शेयर मार्केट में, बोले सुनो मार्कोविट्ज मैंने पता लगा लिया। और बोले आपने क्या पता लगाया? बोले हाँ एक कंपनी है, सुनना ध्यान से, बोले एक कंपनी है सर, कंपनी का नाम क्या है? ऐसी कंपनी है जो आइसक्रीम बनाती है, अगर उसमें मैं पैसा लगा दूं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि तीस परसेंट मिलेगा मिलेगा आइसक्रीम में। बोले कैसे पता? बोले पास्ट एक्सपीरियंस है कि तीस परसेंट कमाती है आइसक्रीम। बोले अच्छा, मैंने कहा अच्छा। बोले हाँ तीस परसेंट मिलेगा। तो मैंने कहा भाई सर आइसक्रीम में क्यों नहीं लगा रहे हो, आइसक्रीम बिजनेस में पैसा लगाओ, ऐसी कंपनी में पैसा लगाओ जो आइसक्रीम का काम करती हो, आइसक्रीम और आइसक्रीम अगर वो प्रोड्यूस करती है, आइसक्रीम बनाती है, आइसक्रीम बेचती है तो तीस परसेंट मिलेगा। इसका मतलब है कि अगर आप एक लाख रुपए लगाओगे तो आपको तीस हजार रुपए मिलेगा, जबकि इधर से कितना कमा रहे हो, दस हजार। राम का कहना है सुनो सुनो सर, ये आइसक्रीम तीस परसेंट कमाएगी पक्का। बोले इसमें भी टेंशन है। बोले काहे का टेंशन है? बोले ये जो कंपनी है ना ये तभी चलती है जब बहुत ज्यादा गर्मी पड़े। इंडिया में अगर बहुत गर्मी पड़ेगी आने वाले छह महीने में तो ये बिजनेस चलेगा, और अगर नहीं पड़ी तो बस खत्म। अब सुनो मार्कोविट्ज समझा रहा है, बोले सुनो सुनो सुनो, मान के चलो, अब अब सुनो बेटे, इंडिया में आने वाले एक साल की मैं बात कर रहा हूं, आने वाले साल में दो ही सीजन हो सकते हैं पूरे साल भर। या तो बहुत ज्यादा ठंड पड़ सकती है विंटर, या तो बहुत ज्यादा गर्मी पड़ सकती है समर, पूरे साल भर। It means क्या हो सकता है? बोले दो ही पॉसिबिलिटी है इंडिया में सर। कौन कौन सी पॉसिबिलिटी है? या तो क्या होगा पूरे साल भर विंटर, या तो क्या होगा समर। बस बारिश तो होती नहीं। सवाल यह है आइसक्रीम कोई खाएगा कब? आम आदमी की बात कर रहा हूं, ऐसे वाले लोग नहीं जो विंटर में भी आइसक्रीम खाते हैं, नहीं। आइसक्रीम कोई खाएगा कब? बोले जब गर्मी पड़ेगी, सम समर में आइसक्रीम चलेगा तो मैं तीस परसेंट कमा लूंगा पक्का। लेकिन अगर साल भर गर्मी पड़ी ही नहीं, ठंड पड़ी, विंटर, तो बोले मेरा पैसा तो गया। It means मैं ये क्या सोच रहा था, मैं सोच रहा था कि तीस हजार कमाऊंगा, बोले कुछ नहीं कमाऊंगा, फिर तो दिक्कत में पड़ जाए। अब मार्कोविट्ज समझाता, बोले सुनो सुनो, मैं कब बोल रहा हूं कि आइसक्रीम में लगाओ। बोले और एक कंपनी बताता हूं, इन्होंने और एक कंपनी बनाया, और एक कंपनी जो किसका, उलन क्लॉथ्स, और ये भी रिटर्न कितना देती है? तीस परसेंट। इट मीन्स मेरे पास दो कंपनी है, एक आइसक्रीम और एक उलन क्लॉथ। लेकिन इसके साथ भी समस्या ये है, उलन क्लॉथ तो तब चलेगा जब विंटर है। अगर अगले साल पूरा साल भर समर रहा तो कोई स्वेटर वगैरह खरीदने वाला नहीं है, फिर तो बेटे समर रहा तो लोग आइसक्रीम खरीदेंगे। अब राम पूछ रहा अच्छा मार्कोविट्ज बताओ भाई अब मैं क्या करूं? मैं जानता हूं या तो ये चलेगा या तो ये चलेगा, पर मुझे मालूम है विंटर भी पड़ सकता है समर भी, पर कंफर्म नहीं मालूम कि क्या होने वाला। श्योरिटी के साथ नहीं बोल सकता कि विंटर पड़ने वाला साल भर कि समर पड़ने वाला। अब मार्कोविट्ज क्या बोलता सुनो, मार्कोविट्ज बोलता है राम से, बोले राम एक काम करो, पचास हजार रुपए यहां इन्वेस्ट कर दो और पचास हजार रुपए यहां इन्वेस्ट कर दीजिए। कुछ पैसे कहां लगा दीजिए आइसक्रीम में, कुछ पैसे कहां लगा दीजिए उलन क्लॉथ में। बोले अच्छा ठीक। उसके बाद बोले देखो और क्या पड़ेगा, आपको क्या लग रहा? सर मुझे यही तो नहीं मालूम ना कि समर पर होगा कि विंटर। बोले हो जाने दो ना, आराम से सो जाओ पूरे साल भर, या तो विंटर होगा। हाँ अगर विंटर पड़ा तो no doubt ice cream business नहीं चलेगा, लेकिन उलन क्लॉथ तो चल जाएगा। मैंने कहा हाँ। और बोले कितना कमा लोगे? अब पंद्रह हजार तो कमा ही लूंगा सर। अगर विंटर नहीं पड़ा समर पड़ गया तो फिर आइसक्रीम चल जाएगा, और कितना कमा लेंगे? पंद्रह हजार। क्या किसी भी हालत में मुझे पंद्रह हजार रुपए मिलेगा? हाँ मैं मान के चल रहा हूं दो ही सीजन है तो सर पंद्रह हजार रुपए मिलेगा। बोलो रिस्क है कि नहीं है, सोच के बताओ। मैं फिर से बोल रहा हूं, क्या किसी भी हालत में मुझे पंद्रह हजार रुपए मिलेगा? यस। इसका मतलब किसी भी हालत का मतलब बोलो रिस्क है कि नहीं है? नहीं है, रिस्क खत्म हो गया। सर पचास हजार भी तो डूब जाएगा। बेटे यही तो गलतफहमी है। मैं कब कह रहा हूं कि पचास हजार डूब जाएगा, मैं ये कह रहा हूं कि पचास हजार लगा रहेगा। हो सकता हम ये पंद्रह हजार ना कमाएं, कोई दिक्कत, पर पचास हजार इसमें जमा रहेगा, हम अगले साल कमा लेंगे, हमारे पास शेयर रखे रहेंगे, इस पे कमाई नहीं होगी, डिविडेंड की कमाई नहीं होगी, बस इतनी सी बात है। ओके सर, इट मीन्स क्या इधर से मैं इनकम पंद्रह हजार कमाऊंगा ही कमाऊंगा? हाँ। रिस्क है कि नहीं है? नहीं है, रिस्क कट गया आपस में। पर इधर से कितना कमा रहा हूं? दस हजार। क्या ये भी रिस्क फ्री है? हाँ। क्या इसको भी मैंने रिस्क फ्री बना लिया? हाँ। क्या ज्यादा अच्छा, दस हजार कमाना कि पंद्रह हजार? सर पंद्रह हजार कमाना। मजा आ गया राम को सुनते। हमने कहा राम आपको समझ में आया कि नहीं आया? बोले राम कहता मेरे तो सब समझ में आ गया। बोले क्या समझ में आया?
बोले मुझे ना दो कंपनी में पैसा लगाना। बोले बहुत अच्छे। और हमने कहा बताओ कौन सी दो कंपनी? बोले एक आइसक्रीम में लगा लेता हूँ। हमने कहा ठीक। और बोले और एक कंपनी मेरी नज़र में है, एसी कंपनी, जो एयर कंडीशनर बनाती है, और वो भी कहाँ चलेगी? समर में, और उसमें भी मैं पचास हजार लगा लेता हूँ। बोले ठीक, खुश। राम का ये कहना है, देखो राम को ना उतनी जल्दी समझ में आता नहीं था, तो वो कह रहा कि वुलन क्लॉथ छोड़ो ना, ये कंपनी अच्छी दिख रही है, एक कंपनी ऐसी है जो एयर कंडीशनर बनाती है, और एक कंपनी आई और इसमें भी पचास हजार लगा देता हूं, इसमें भी पचास हजार लगा देता हूं, मेरा टेंशन खत्म। अब पिट्टे फिर मैं राम को समझा रहा हूं, राम गलती कर रहे हो राम, आपको ऐसे में तो अगर विंटर पड़ा ना विंटर, तो ये भी बिजनेस बर्बाद हो जाएगा और ये भी बिजनेस बर्बाद हो जाएगा। आपको तो ऐसी दो कंपनीज में पैसा लगाना है, ऐसी दो कंपनीज में पैसा लगाना है जिसका आपस में, फिर से बोल रहा हूं, जिसका आपस में रिलेशनशिप पॉजिटिव हो कि नेगेटिव, नेगेटिव। इट मीन्स दोनों का अपोजिट, अपोजिट रिलेशनशिप होना चाहिए, तभी आपका रिस्क कटेगा, नहीं तो रिस्क नहीं कट सकता। This is most important, most important निष्कर्ष निकला। और निष्कर्ष क्या निकला? क्या हमें एक से ज्यादा स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए? हाँ, और ऐसे स्टॉक्स में पैसा लगाना चाहिए जिसका आपस में कोरिलेशन, इंपॉर्टेंट शब्द है कोरिलेशन, पूरा मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी कोरिलेशन पर ही डिपेंड करता है, जिसका आपस में कोरिलेशन पॉजिटिव हो कि नेगेटिव, नेगेटिव इट मींस एक बढ़ेगा तो एक कम होगा, तभी रिस्क कटेगा, नहीं तो रिस्क नहीं कट सकता। बात समझ में आ गई? एक लाइन में बोल रहा हूं, मार्कोविट्ज ने क्या बोला है, और जो मैं अभी एक लाइन में बोल रहा हूं उसी लाइन को डिस्कशन करने के लिए मुझे कम से कम 10 से 11 क्लासेस लगनी है। फिर से बोल रहा हूं, 10 से 11 क्लासेस। मार्कोविट्ज ने ये बोला कि सर आपको अलग-अलग कंपनी में पैसा लगाना है, डाइवर्सिफिकेशन करना है, और ये जो डाइवर्सिफिकेशन कर रहे हो ये डिपेंड करता है कि ऐसी दो कंपनी में पैसा लगाइए, दो ही कंपनी बोल रहा हूं, जिसका आपस में जो रिलेशनशिप है, जिसको मैं बोल रहा हूं कोरिलेशन, वो नेगेटिव हो, तो उसकी वजह से जो रिस्क है वो कम हो जाएगा, जीरो भी हो सकता है, रिस्क कम हो जाएगा। और हमारा टारगेट क्या है यहाँ? रिटर्न तो कमाना ही कमाना है, पर रिस्क को क्या करना है? कम। ठीक है सर, लिख लिया क्या? बहुत सारा आपने डिस्कशन कर लिया, यस। तो चलो जी, इसको रफ करना सकता हूँ, फिर मैं आपको लिखवाता हूँ। पॉइंट नंबर 1 लिखोगे इंट्रोडक्शन।
लिखोगे portfolio is defined as bundle of securities. Portfolio के विषय में थोड़ा सा लिखा, अब एमपीटी के विषय में लिखूंगा। तो whole purpose of MPT is to explain benefit of diversification. ठीक है, ये तो पढ़ना हमको, benefit of diversification, that is risk reduction. आगे लिखोगे as per Markowitz, if we invest more than one security, then risk of portfolio Can be reduced with the help of diversification and such diversification depends upon correlation of two securities. यही पढ़ा है भाई, किस पर डिपेंड करता है? कोरिलेशन। कोरिलेशन क्या होना चाहिए, कम की ज्यादा? कम, नेगेटिव, वही है, जितना कोरिलेशन कम होगा उतना रिस्क रिड्यूस होगा। बाकी डिटेल में तो पढ़ना ही पढ़ना, बस थोड़ा सा introduction. It means lower the correlation, higher the risk reduction. ये सेंटेंस समझाना है, डिटेल में समझाना, ठीक। तो ये थोड़ा सा हम इंट्रोडक्शन लिख लेंगे। सर थ्योरी आता है कि बेटे थ्योरी के लिए तो अलग से मैं आपको समझाऊंगा, समझाऊंगा, ठीक है। तो पहला पार्ट किया, पहले पार्ट में मार्कोविट्ज चल रहा है और मार्कोविट्ज में पॉइंट नंबर वन लिखा और पॉइंट नंबर वन लिखा है इंट्रोडक्शन, ठीक है। और इंट्रोडक्शन में हमने कुछ लिखा ही नहीं है, सच कुछ समझने वाली बात नहीं थी, बस इतना समझ लिया सर कि रिस्क जो है वो कम किया जा सकता है, पर हमें एक जगह पैसा लगाना कि दो जगह, दो जगह, और टारगेट क्या रहना चाहिए, दोनों का आपस में कोरिलेशन क्या होना चाहिए, नेगेटिव या कम होना चाहिए, ठीक है। बाकी कोरिलेशन के विषय में मुझे और समझाना डिटेल में। आगे लोग पॉइंट नंबर टू, Expected return and risk of single stock. Sir मतलब क्या है बेटे, मतलब समझने की कोशिश करना। हमने ये कहा कि दो कंपनी थी, एक का नाम था आइसक्रीम, और आइसक्रीम बिजनेस में कितना रिटर्न मिल रहा था? 30%। सवाल ये है कि ये जो रिटर्न मिलने वाला है ये पास्ट का है कि फ्यूचर का? फ्यूचर का। पर फ्यूचर का रिटर्न हमें पता कैसे लगेगा? सर फ्यूचर का रिटर्न हमें पता कैसे लगेगा? फ्यूचर का रिटर्न तभी पता लगेगा ना <clears throat> जब हमें उसके विषय में पहले से कुछ पता हो। क्या किसी भी चीज़ का एक्सपेक्टेशन पॉसिबल है? यस, ये मैं पहले भी बात कर चुका हूं। क्या किसी भी चीज़ का अनुमान लगाया जा सकता है कि क्या होने वाला है? यस। किसको देखकर? पास्ट को देखकर। सपोज मैंने आपसे पहले भी बात किया था, मैं फिर से बात कर रहा हूं। किसी बच्चे का एट्थ क्लास में 80% आया, नाइन्थ क्लास में 85% आया, टेंथ क्लास में 82% आया, इलेवेंथ क्लास में 81% आया, और अभी उसने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया है, ठीक, और अभी रिजल्ट नहीं आया, पर क्या हम अनुमान लगा सकते कि कितना रिजल्ट आएगा? हाँ बिल्कुल लगा सकते। जितना सोच रहा है उससे थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता, ऊपर नीचे पर सोचा जा सकता है, ठीक है। सर कितना आएगा? मैं बोलता हूँ, चलो मैं बोलता हूँ, मैं बोल रहा हूँ 33% आएगा। मैं आपसे बोल रहा हूँ ट्वेल्थ का रिजल्ट आएगा उसका 33%। क्या मैं पूरी तरह से गलत हूँ? हाँ सर आप गलत हो। कितना आएगा? सर इसी के आसपास आएगा। क्या इसका हम एवरेज कर लेते थे? Yes, average profit. Average profit का मतलब क्या होता था? एवरेज प्रॉफिट नाम सुना है आपने? गुडविल निकालते थे, average profit into number of year purchase. Average profit का मतलब पास्ट का प्रॉफिट कि फ्यूचर का? फ्यूचर का। पर किसको देखकर निकालते थे? पास्ट को। इसका मैं एवरेज कर रहा हूं, अस्सी, अस्सी प्लस eighty five plus eighty two plus eighty one, डिवाइडेड बाय फोर, तो सर अप्रोक्सीमेटली 82% आएगा, 82% आएगा। क्या पक्का 82% आएगा? नहीं, कम ज्यादा हो सकता है, मन से बोल रहा हूं, 3% कम ज्यादा हो सकता है। इसका मतलब सर, इसका मतलब 85% भी आ सकता है, 85%, या फिर 82 से माइनस कर दो 3, 79 भी आ सकता है। एक रेंज बता दिया, ऑन एन एवरेज कितना आएगा 82, पर 82 से ज़्यादा भी हो सकता है 3% और 82 से कम भी हो सकता है 3%। इसको क्या बोला जाता है? इसी को बोला जाता है डेविएशन। इसका नाम क्या है? इसका नाम है स्टैंडर्ड डेविएशन। इसको बोलता है रिस्क, कितना फ्लक्चुएट हो सकता है। खैर मैं आगे निकल गया। अभी एक बात बताऊं, क्या हम फ्यूचर का अनुमान लगा सकते हैं? यस। और फ्यूचर का अनुमान किसको देखकर लगाएंगे? पास्ट को। बस सेम सिचुएशन यहां मैं आपसे बोल रहा हूं, मुझे किसका रिटर्न निकालना? मुझे रिलायंस का रिटर्न निकालना। तो रिलायंस के 4 साल का रिटर्न, 1 2 3 4, 4 साल का, 4 से 5 6 7 10 साल भी ले सकते हो, मैं 4 साल कर ले रहा हूं। किसी साल मिला 15%, किसी साल मिला 20%, किसी साल मिला 5%, किसी साल मिला 10%। क्या रिलायंस फ्यूचर में कितना कमाएंगे निकाला जा सकता है कि हाँ सर, कैसे करोगे? इसी का एवरेज कर लेंगे सर, 15 प्लस 20 प्लस 5 प्लस 10 डिवाइडेड बाय 4, आंसर आ जाएगा। This is expected return. Sir ये तो बहुत सिंपल है। हाँ बेटे, आपको क्या लग रहा है कि मैं जादू की छड़ी घुमाऊंगा और बोलूंगा ये कमाएगा रिटर्न और वही आ जाएगा? ऐसा नहीं है। हम किसको देखकर बोलेंगे? हम पास्ट में जो कमाया है वही फ्यूचर में कमाएगा, हमारी यही अजम्पशन रहेगी। ठीक है सर, रिलायंस ने, रिलायंस कम सर ठीक है, हम तैयार हो चुके हैं बिल्कुल। और सर सीरियसली अब मजाक वाली बात नहीं, हमको पता ही करना है, जो होगा देखिए। हमको रिलायंस ने कितना परसेंटेज कमाया है पिछले 4 सालों में, ये पता कैसे करोगे सर? ये परसेंटेज तो क्वेश्चन में लिखा रहता है तो इजी हो जाता, आप कैसे पता करोगे? ये परसेंटेज रिलायंस ने कितना परसेंटेज कमा कर दिया, ये कैसे पता लगाएंगे हम लोग? बिल्कुल अब सुनना ध्यान से, बात तो सही, ये परसेंटेज कैसे पता लगेगा? तो सुनो बेटे, ऐसे पता लगाते हैं हम लोग, सुनना ध्यान से। रिलायंस, आज मैं शेयर खरीदने का सोच रहा हूं, आज पहला से, आज प्राइस कितना है? 500 रुपये। मैंने शेयर खरीदा, दूसरे साल में मुझे डिविडेंड मिला, शेयर खरीदते तो डिविडेंड मिलता है ना बेटे। मान लो मुझे डिविडेंड मिला तीस रुपए और शेयर का प्राइस हो गया पाँच सौ बीस रुपए। इट मीन्स मेरा तो फायदा दिख ही रहा है आपको, डिविडेंड भी मिल गया और शेयर का प्राइस भी बढ़ गया। इट मीन्स शेयर का प्राइस कितने रुपए से बढ़ा? सर शेयर का प्राइस बीस रुपए से बढ़ा, बीस रुपए। सर डिविडेंड कितना कमाया? डिविडेंड तीस रुपए कमाया। तो टोटल मिलाकर हमने कितना कमाया? पचास। और इतना किस पे कमाया? पाँच सौ रुपए पे इंटू हंड्रेड। तो बोलो कितना परसेंट कमाया? दस परसेंट। और ये जो प्राइस होगा वो कौन सा होगा? क्लोजिंग प्राइस। मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं क्या करूंगा, रिलायंस का मुझे कितने साल का रिटर्न देखना, पांच साल का, तो मैं रिलायंस के शेयर का प्राइस पता करूंगा थर्टी फर्स्ट मार्च का क्लोजिंग प्राइस। क्या ये प्राइस पता लगाया जा सकता है? यस। आप, आप चाहो तो स्क्रीन पे जा सकते हो, चाहो तो सीधा पता लगा सकते हो, इंटरनेट पे भी सर्च करोगे ना कि थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार उन्नीस को शेयर का प्राइस कितना था रिलायंस का, मिल जाएगा। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार अठारह को रिलायंस का क्लोजिंग प्राइस कितना था ये भी पता लग जाएगा। और साथ में ये भी पता लग जाएगा कि कितना डिविडेंड मिला है, कि दो हज़ार दस में डिविडेंड कितना दिया गया, दो हज़ार उन्नीस में कितना दिया, दो हज़ार अठारह में। जब मुझे प्राइस पता है, जब मुझे डिविडेंड पता है, तो क्या मैं रिटर्न नहीं निकाल सकता? रिटर्न निकाल सकता हूं। इसको बोला जाता है एनुअल रिटर्न। तो पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा? पहले मुझे रिटर्न निकालना पड़ेगा, एनुअल रिटर्न। और वो कैसे निकलेगा? बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला है, चेंज इन प्राइस, प्राइस में चेंज हुआ, plus income, dividend income divided by base क्या लेना पड़ेगा, पाँच सौ बीस की पाँच सौ, पाँच सौ। यहां तक बात समझ में? सर पहले साल का निकालना है कि अगर इस साल का निकालना तो इससे पहले का मुझे मार्केट प्राइस पता होना चाहिए तभी होगा, नहीं तो इस साल का नहीं निकल पाएगा, ये सेकेंड ईयर का रिटर्न निकलेगा। ठीक है, बाकी मैं एग्जांपल करवाऊंगा। चलो तैयार हूं। सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले मुझे वो हर साल का परसेंटेज पता करना पड़ेगा, और वो परसेंटेज पता करने के लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा? मुझे एनुअल रिटर्न निकालना पड़ेगा, हर साल कितना रिटर्न कमा रहा है। उसके बाद क्या करना पड़ेगा सर? उसके बाद एक बार परसेंटेज पता लग गया तो उन परसेंटेज का एवरेज कर दूंगा, तो मैं क्या निकालूंगा? एक्सपेक्टेड रिटर्न। पहले मैं लिख लूं? यस सर, ठीक है सर, पहले आप लिख लेते हैं। तो हम किसकी बात कर रहे हैं, मेरी बात समझना, हम पोर्टफोलियो का रिटर्न तो बाद में समझेंगे। <clears throat> पहले तो मुझे आइसक्रीम का और उलन क्लॉथ का अलग अलग निकालना, पहले सिंगल सिंगल निकाल लेंगे, सिंगल सिंगल स्टॉक का, फिर मिलाकर पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला काम कर रहा हूं expect return and risk of single stock. ठीक है जी, यस। तो पहला काम इसी के अंदर फर्स्ट पॉइंट लिखोगे, पॉइंट नंबर टू में one, on the basis of past data, इसको बोला जाता है ex post data. Step number one, calculate annual return और होल्डिंग पीरियड रिटर्न। एनुअल रिटर्न बोल दो या होल्डिंग पीरियड रिटर्न बोल दो, बात एक ही। Annual return is equal to change in price plus income divided by beginning price, percentage में डालना है तो इंटू हंड्रेड। ये क्या निकला आपका दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, ये सब कुछ। खैर मैं एग्जांपल के साथ करवाऊंगा। Step number two, calculate expected return, जिसको हम क्या बोलेंगे ई आर, एक्सपेक्टेड रिटर्न। इसी को बोलते हैं एक्स बार, मीन बोला जाता, mean. Expected return is equal to summation of Annual return divided by N. Step number 3, calculate risk in expected return, that is standard deviation. Standard deviation of x is equal to summation of x minus x bar square divided by n. बाप रे बाप सर ये है क्या बेटे, अभी चिंता मत करो, मैं आपको एक एक चीज़ थोड़ा अच्छे से समझाऊंगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लोगे अभी कि क्या चीज़ है क्या नहीं है, ये सारी चीज़ें आपको आराम से समझ में आ जाएगी। मैं वन बाई वन डिस्कशन करूंगा। इट मीन्स पहले आपको एनुअल रिटर्न निकालना सिखाऊंगा अच्छे से, फिर एक्सपेक्टेड रिटर्न सिखाऊंगा एग्जाम्पल के थ्रू, और स्टैंडर्ड डेविएशन, तो आपके समझ में आ जाएगा। ठीक है, ठीक है सर, करते हैं एक एग्जाम्पल लेते हैं वन बाई वन, पहले हम ये निकालना सीखते हैं। ठीक है, ओके सर, तो ये रहा एग्जाम्पल, एक बार रीड कीजिए एग्जाम्पल को। हाँ जी, एग्जाम्पल दिया है ईयर 2001, 2, 3, 4, 5, क्लोजिंग प्राइस दिया है और डिविडेंड पर शेयर दिया है, और हमको निकालना क्या है, हमको निकालना एनुअल रिटर्न हर साल का। तो सर क्या 2001 का एनुअल रिटर्न निकलेगा? नहीं, फर्स्ट ईयर का एनुअल रिटर्न पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसका बिगिनिंग प्राइस नहीं मालूम है। लेकिन 2002 का क्लोजिंग प्राइस ये है तो 2002 का ओपनिंग प्राइस या बिगिनिंग प्राइस कितना होगा, ये होगा। ठीक है, तो सीधी सी बात है 2001, 2001 का एनुअल रिटर्न नहीं निकाला जा सकता। सर एक नोट लिख दो, हम ना 2001 का भी निकालने की कोशिश करोगे, नहीं बेटे, तो नोट, नोट बाद में, सबसे पहले क्या लिखोगे, कैलकुलेशन ऑफ एनुअल रिटर्न।
एनुअल रिटर्न का formula, annual return is equal to change in price plus incomes divided by beginning price into 100। कभी भी स्टार्ट कहाँ से करोगे? 2002 से। प्राइस कितना हो गया? 530। अब पहले कितना था? 500 डिवाइडेड बाय, अब डिवाइडेड बाय कौन सा प्राइस लेना पड़ेगा? 500। ये तो ठीक है सर, डिविडेंड भी तो मिल रहा है। यस, डिविडेंड कौन से ईयर का लेना है? 2001 का लेना कि 2002? 2002, क्योंकि 2002 का ही आपको रिटर्न निकालना है। 15 इंटू हंड्रेड, बाद में कैलकुलेट कर लेंगे। 2003, 550 माइनस 530 plus 25 divided by base price क्या हो जाएगा? 530 इंटू हंड्रेड, 2004, 510 माइनस 550 plus 5 divided by 550 into 100 and 2005, 535 minus 510 plus 10 divided by 510 into 100। तो 30 प्लस 15 डिवाइडेड बाय 500 इंटू 100, तो ये आ गया मेरा 9% इस साल कमाया था मैंने।
यह 8.49%, 6.36%, लेकिन ये माइनस में है ना, 6.86%। This is annual return. इसके बिना आप एक्सपेक्टेड रिटर्न नहीं निकाल सकते। अब आपको क्या पता लग गया? आपको पता लग गया कि 2002 का इतना रिटर्न है, 2003 का इतना है, 2004 का इतना है, 2005 का इतना है। तो ये रिटर्न, हालांकि ये रिटर्न एग्जाम में दिया रहता है, तो फिर मैं तो एवरेज एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लूंगा। कैसे निकालूंगा? सबको जोड़ के डिवाइडेड बाय 4 कर दूंगा, आंसर खत्म। क्या 2001 का रिटर्न निकाल सकते थे एनुअल? नहीं। क्यों? क्योंकि पहले का प्राइस नहीं दिया है। तो ये नोट में लिख ले कि sir, yes, note, annual return of 2001 is not possible because beginning price of 2001 is not given. That's it. ठीक है, अगला एग्जांपल ले रहे हैं। अगले एग्जांपल में आपको ये दिया रहेगा, इसमें फिगर चेंज कर दिया हूं मैंने थोड़ा सा, ये थोड़ा सा फ्रैक्शन में आया, वहां सिंपल ले लिया। ये दिया रहेगा, इसके बेसिस पे आपको क्या निकालना पड़ेगा, एक्सपेक्टेड रिटर्न, और इसी के बेसिस पे आपको क्या निकालना पड़ेगा, रिस्क स्टैंडर्ड डेविएशन। ये अगला एग्जांपल, एनुअल रिटर्न दिया हुआ है, जैसे मैंने वहां निकाला था ना परसेंटेज में, 10%, 15%, 5%, 20%, 25%। Calculate expected return and risk of single stock. Expected return, अगर मैं कुछ ना करूं, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालूं तो 10 प्लस 15 माइनस 5 प्लस 20 प्लस 25 डिवाइडेड बाय 5।
तो आंसर कितना आ जाएगा? थर्टीन परसेंट, बात खत्म। लेकिन नहीं, मेरी बात समझने की कोशिश करना, ऐसे नहीं किया जा सकता, हम टेबल में करेंगे, टेबल में। उसकी वजह क्या है, प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए और एक ही टेबल में हम एक्सपेक्टेड रिटर्न भी निकालेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालेंगे। स्टैंडर्ड डेविएशन क्या आपका पहले पढ़ा हुआ है? यस, पर क्या आपको याद है? नहीं। हालांकि मैंने बेसिक ऑफ फाइनेंस में क्लास करवा रखा है स्टैंडर्ड डेविएशन का, तो चाहो तो आप वहां से भी ले सकते हो, पर फिर भी मैं मान के कुछ बच्चे ऐसे भी हो गए हैं जो मेरे पोर्टफोलियो की क्लास सीधा सीधा कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए भी। तो क्या सर टेबल बनाना पड़ेगा? यस, आ जाओ करते हैं। हर चीज़ का लॉजिक रहेगा, बिल्कुल ध्यान से समझना पड़ेगा। लिखोगे calculation of expected return and standard deviation. पहले कॉलम में ईयर आ जाएगा, दूसरे में एक्स आ जाएगा, एक्स माइनस एक्स वन, ठीक हो जाएगा। सबसे पहले लिखते हैं ईयर, कितने साल है हमारे पास, देखो पाँच साल, दो हज़ार एक दो तीन चार, मैं one two three four five लिख देता हूँ, ठीक, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है सर। आगे सुनोगे, ये जो एनुअल रिटर्न है इसको मैं एक्स बोलूंगा आगे से, एक्स दस पंद्रह माइनस पाँच बीस पच्चीस, दस पंद्रह पाँच बीस पच्चीस, दस पंद्रह बीस पच्चीस, इसको मैंने कहा मैं क्या बोलूँगा, एक्स। तो क्या एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल सकती है? हाँ, पर इसको कुछ टोटल बोला जाता है, इसको बोला जाता है समेशन ऑफ एक्स, इसको बोला जाता है summation of X is equal to दस प्लस पंद्रह minus five plus twenty plus twenty five, तो ये आ गया सिक्सटी फाइव परसेंटेज।
तो क्या एक्स बार निकाला जा सकता है? यस, एक्स बार बेटे, एक्स बार का फॉर्मूला है summation of X divided by N. N का मतलब year. It means X bar is equal to 65%, N का मतलब नंबर ऑफ ईयर कितना है 5, तो आंसर कितना जाएगा 13%। सीधी भाषा में आपको बोल रहा हूं कि एक्स बार का मतलब एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आ गया, एक्सपेक्टेड रिटर्न आ गया 13%। इसमें मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है सर। इट मीन्स अगर कोई मुझसे बोले कि ये जो कंपनी है जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, ये कंपनी जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसमें कितना परसेंटेज कमाई होने वाली है फ्यूचर में, ये कमाई कब की है 10%, 15, ये पास्ट की, फ्यूचर में कितना होने वाला है, फ्यूचर में होने वाला थर्टीन परसेंट, थर्टीन परसेंट की कमाई होने वाली है फ्यूचर में। यहाँ तक ठीक है, ओके सर। अब बस ध्यान से मेरी बात सुनो। कोई कस्टमर आया, मान लो ये रिलायंस कंपनी, कोई कस्टमर आया बोलता है यार मुझको रिलायंस में पैसा लगाना है। मैंने कहा ठीक है। बोले कितना कमा कर देगी, तो मैंने कहा फटाफट से काम करता हूँ। मैंने पहले क्या किया रिलायंस का, सुनना ध्यान से, अब कोई कस्टमर आया तो मैंने काम कैसे किया, मैंने कहा ओके ओके मैं बताता हूँ रिलायंस कितना कमा कर देने वाली है, मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले मैंने प्राइस और डिविडेंड की इंफॉर्मेशन निकाला, निकल गया। उसके हिसाब से फिर मैंने एनुअल रिटर्न निकाला, ये एनुअल रिटर्न भी निकल गया। और एनुअल रिटर्न का मतलब पास्ट का रिटर्न, उसके बेसिस पे मैंने निकाला फ्यूचर का रिटर्न, ये फ्यूचर का रिटर्न। और मैं उस क्लाइंट से बोला कि ठीक है लगा दो आप यार 13% कमाओगे, लगभग 13% तो कमाए लोगे। अब क्लाइंट ने कहा 13% पक्का कमाएंगे कि लगभग, मैंने कहा लगभग 13%। बोले यार मतलब कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है। मैंने कहा हाँ जी 13% कमाओगे, पर 13% से ज़्यादा भी मिल सकता है, ऊपर वाले की कृपा रही तो कम भी मिल सकता है। बोल रहा है कितना कम मिल सकता है, कितना ज़्यादा मिल सकता है, मतलब कितना डेविएट हो सकता है। अगर मैं कहूं 2% डेविएट हो सकता है, इसका मतलब 15% भी मिल सकता, 2% ज़्यादा, या फिर 13 से 2% कम भी मिल सकता है, इट मीन्स 11% में मिल सकता है। This is deviation. Future में कितना डेविएशन हो सकता है सर, ये कैसे निकालोगे? यस, फ्यूचर में कितना डेविएट हो सकता है ये तो मुझे नहीं मालूम, ये भी मुझे कैसे करना पड़ेगा। पास्ट में जितना डेविएट हुआ है उतना ही तो फ्यूचर में डेविएट, उसी को बोलते हैं स्टैंडर्ड। कभी स्टैंडर्ड कॉस्टिंग पढ़ा? Standard costing, yes sir. Standard costing में क्या होता था? स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में यही तो होता था, पास्ट को देखकर फ्यूचर का बताते। दिस इज स्टैंडर्ड का मतलब पास्ट, स्टैंडर्ड डेविएशन, डेविएशन दो टाइप, डेविएशन का मतलब होता है फ्लक्चुएशन, पर पक्का इतना होगा मैं ये नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड का मतलब पास्ट को देखते हुए इतना हो सकता है।
इतना होना चाहिए, इससे कम ज़्यादा होगा। ये भी मुझे कहाँ से देख के निकालना पड़ेगा, पास्ट से। चलो जी पास्ट में देखते हैं। मेरे हिसाब से कितना परसेंटेज कमाओगे on an average, thirteen, on an average thirteen percent. ये रिटर्न कब का सर? फ्यूचर का। एवरेज कब का है? पास्ट का। इट मीन्स पास्ट का ऑन एन एवरेज कितना आया? थर्टीन परसेंट। पर ऐसा है कि पास्ट में थर्टीन परसेंट ही कमाया हर साल, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, ऑन एन एवरेज थर्टीन परसेंट कमाया। हालांकि पास्ट में किसी साल दस परसेंट भी कमाई हुई है, किसी साल पच्चीस परसेंट भी हुई है। तो अब पास्ट में भी तो डेविएशन है और वही मुझे निकालना है। इट मीन्स मुझे क्या करना है यार, मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं थर्टीन परसेंट कमाओगे, पर आपने दस भी तो कमाया है, मतलब तीन परसेंट ज्यादा कमाया है, ज्यादा, यहां दो परसेंट कम कमाया। इट मीन्स मैं क्या कर रहा हूं, मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूं x minus x bar, x minus x bar, this is deviation, deviation. X ये है, एक्स बार ये है, ठीक। सर इसको करते कैसे हैं? दस माइनस तेरह तो क्या आ गया, टेन माइनस थर्टीन, तो यहां आ गया माइनस थ्री, परसेंटेज नहीं लगा रहा हूं, माइनस थ्री, फिर टू माइनस एटीन, सेवन और ट्वेल्व। सर सुनो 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 सुनो, एक बात अच्छे से समझा देता हूँ, एक बात बहुत अच्छे से समझ लो, पूरे पोर्टफोलियो में काम आएगी। कैलकुलेटर चलाना सीखना है। कैलकुलेटर देखो कैसे कैलकुलेटर चला रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, प्लीज सुन लेना। सबसे पहले मैंने क्या किया, दस माइनस तेरह, दस माइनस तेरह, फिर क्या किया, इज इक्वल टू, ठीक। उसके बाद क्या किया, पंद्रह इज इक्वल टू, फिर क्या किया, मैं फिर से बोल रहा हूँ, इट मीन्स क्या मैं पंद्रह माइनस तेरह बार बार कर रहा हूँ, नहीं, पंद्रह इज इक्वल टू, फिर minus five is equal to, फिर ट्वेंटी इज इक्वल टू, फिर ट्वेंटी फाइव इज इक्वल टू, ठीक। मतलब थर्टीन है, एक ही बार लिखना है। फिर से कैलकुलेटर चलाओ, उठाओ कैलकुलेटर चलाओ बेटे, कोशिश करो। Ten minus thirteen is equal to, तो कितना आ गया, माइनस थ्री। फिर फिफ्टीन इज इक्वल टू कितना आया, टू। फिर फाइव है ना, तो फाइव तो मैं प्रेस कर ही रहा हूं, लेकिन फाइव में माइनस का साइन होना चाहिए, साइन सामने, और वो कहां से आएगा, माइनस दबाने से नहीं आएगा, ये plus minus plus oblique minus का साइन है ना, उसको दबाया और फिर इज इक्वल टू कर दिया, तो माइनस एटीन।
फिर ट्वेंटी इज इक्वल टू, फिर twenty five is equal to. ये कैलकुलेटर ट्रिक है यार, काश आप मैं जो पढ़ा रहा हूं उसको बिल्कुल ध्यान से सुनो, मैं क्या बोल रहा हूं याद रखना। ये कैलकुलेटर ट्रिक आपको आगे पूरे पोर्टफोलियो चैप्टर में काम आने वाला है, पूरे पोर्टफोलियो में। तो अगर समझ में ना आए तो बार-बार कैलकुलेटर से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। मेरे ख्याल से रिवर्स आप कीजिए, अगर तो भी दिक्कत है कैलकुलेटर चला रहा नहीं आ रहा तो मुझे मैसेज कीजिएगा, ठीक है। ओके सर, यहां तक सर हमको बात समझ में आ गई, ठीक है। अभी क्या करना है, अब सुनना ध्यान से। अब क्या करूंगा मैं सर, ठीक है ना, ये कितने साल का डेविएशन है, ये कितने साल का डेविएशन है, पांच साल का। बस अभी क्या करना है, इसको जोड़ देना है। सपोज इसको जोड़ने से आ गया, मन से बोल रहा हूं, मन से, इसको सबको जोड़ दिया और सबको जोड़ने से आ गया मान लो टेन परसेंट, पर ये तो पांच साल का मिला के, तो डिवाइडेड बाय क्या करना पड़ेगा फाइव, तो आंसर कितना आ गया टू परसेंट। इसको क्या बोला जाता है, डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड। और इसका मतलब क्या, अब मैं क्लाइंट से बोलने को तैयार हूं कि देखो साहब क्लाइंट, जिस कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उस पर कमाई कितने परसेंट की हो रही है, थर्टीन परसेंट की कमाई हो रही है, थर्टीन परसेंट की। पर ऐसा भी हो सकता है कि, और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है दो परसेंट, इसका मतलब साहब आपकी कमाई पंद्रह परसेंट भी हो सकती है, दो परसेंट ऊपर भी हो सकती है और दो परसेंट नीचे भी हो सकती है, ठीक है। ये काम है। तो मुझे इसी को क्या बोला जाता है, रिस्क फ्लक्चुएशन दो परसेंट, अब इसी को स्टैंडर्ड डेविएशन बोलते हैं। चलो जी, तो अभी क्या कर रहा हूं, अब इनको जोड़ने का काम करूंगा। चलो इन सबको ऐड करो, कितना आ रहा है, तीन माइनस में है, प्लस दो प्लस अठारह माइनस में, प्लस सात प्लस बारह, जीरो। और क्या जीरो आने वाला है? हाँ सर जीरो ही आएगा हमेशा। क्या जीरो आएगा? हमेशा जीरो आएगा, चाहे क्वेश्चन कोई भी क्यों ना हो, आंसर जीरो ही आएगा टोटल। क्यों, उसकी वजह क्या है बेटे, सुनो ध्यान से। ये जैसे आपने निकाला मीन, और मीन कितना आ गया थर्टीन परसेंट, एग्री। अब कुछ चीजें, कुछ रिटर्न थर्टीन से ज्यादा भी होगी और कुछ रिटर्न थर्टीन से कम भी होगी, मानते हो? कुछ रिटर्न थर्टीन से ज्यादा होगी, कुछ तभी तो ये मीन आया। और जब ये प्लस में है और ये माइनस में है, कुछ रिटर्न थर्टीन से ज्यादा है, कुछ रिटर्न थर्टीन से कम है। अब जब प्लस और माइनस को ऐड करोगे तो तो कट जाएगा ना भाई, जीरो ही आएगा।
ओहो, बस यही प्रॉब्लम है। डेविएशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेविएशन में तो टोटल करके डिवाइडेड बाय फाइव करके आराम से हो जाता है, ये सब टेबल की जरूरत ही नहीं पड़ती। पर प्रॉब्लम बस इतनी सी है कि ये प्लस और माइनस को जोड़ोगे तो कट जाएगा, जीरो ही आ जाएगा। और समस्या बस एक ही है कि ये माइनस में दिया हुआ है और ये माइनस के साइन को हटाना पड़ेगा, और वो कैसे हटाया जाता है, इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमको करना पड़ता है x minus x bar square, square कर देंगे। सर स्क्वायर करे है तो फिर क्यों कर दिए बेटे, स्क्वायर रूट भी कर दूंगा इसको मैं, स्क्वायर रूट करके हटा कर, ये जो स्क्वायर किया ना स्क्वायर रूट कर दूंगा, एक बार हो तो जाने दो काम मेरा, ठीक है। इसको कैसे करते हैं, three into equal to nine, nine की माइनस नाइन, सोच के बताना सर, नाइन ना माइनस माइनस प्लस हो जाता है ना, यस। यहाँ कितना जाएगा, four, eighteen into equal to three twenty four, seven into equal to forty nine, twelve into equal to one forty four, ठीक है। अब इनको जोड़ देते हैं सबको, जोड़ने को बोलते हैं summation x minus x bar square, जोड़ दिया तो nine plus four plus three twenty four plus forty nine plus one forty four, five three zero. बस एक समस्या है, एक समस्या, बस ध्यान से समझना, ध्यान से मैं जो बोलने जा रहा हूँ सोच समझ के बोलना बेटे, बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। दो फीट इंटू दो फीट, कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। Two feet into two feet कितना फीट, चार फीट नहीं चार स्क्वायर फीट, याद है आपको ऐसा, बीस फीट इंटू बीस फीट, बीस फीट इंटू बीस फीट, तो बीस बीस कितना हो गया, बीस इंटू बीस, बीस इंटू बीस, चार सौ। और चार सौ फीट नहीं बोलते, चार सौ स्क्वायर फीट बोलते हैं, याद है आपको ये बात, चार सौ स्क्वायर फीट। अ, कभी आपने पढ़ा ना एक हज़ार स्क्वायर फीट बोलते हैं, एक हज़ार स्क्वायर फीट का प्लॉट, पर एक हज़ार स्क्वायर फीट बनता कैसे है, फीट इंटू फीट क्या होता है, स्क्वायर फीट। यहाँ तक ठीक है, ओके सर। अब आगे और एक बात इंपॉर्टेंट वाले, सुनना ध्यान से, मैं आपसे बोल रहा हूँ चार परसेंट इंटू चार परसेंट, आंसर कितना? पहला ऑप्शन सोलह परसेंट, दूसरा ऑप्शन सोलह परसेंटेज स्क्वायर। कौन सा ज्यादा सही है? चार परसेंट इंटू चार परसेंट कितना आएगा? सोलह परसेंट की सोलह percentage square. Sir percentage square ये तो अजीब सी बात है। अब मैं इसको चार परसेंट को वैसे क्या लिख सकते हैं? चार डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो अब मैं दूसरी लैंग्वेज में पूछ रहा हूँ, point zero four into point zero four, answer point zero eight. चार परसेंट, चार परसेंट छोड़ो ना यार, point zero four into point zero four कितना आएगा? अगर आप बोल रहे हो पॉइंट जीरो एट मतलब आठ percent, point zero four into point zero four बेटे ये आ गया आठ नहीं सोलह, zero point zero zero one six. बेटे इन दोनों को मल्टीप्लाई करके अगर जीरो पॉइंट वन सिक्स आता तो मैं उसको बोलता सोलह परसेंट, चार परसेंट टू चार परसेंट सोलह परसेंट, लेकिन पॉइंट वन सिक्स नहीं आ रहा है, आ रहा point double zero one six, तो इसको बोला जाता है सोलह percentage square. Sir percentage square मतलब सोलह divided by hundred divided by hundred, दो बार डिवाइड करना पड़ेगा। It means चार चार, तो यहाँ कितना आ गया? इसको, इसको ऐसा बोल रहा हूँ point zero four into point zero four कभी भी पॉइंट वन सिक्स नहीं आएगा, आएगा पॉइंट जीरो जीरो वन सिक्स, और इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सिक्सटीन परसेंटेज स्क्वायर। ठीक है, तो ये टर्म, ये बातें आपको याद रखनी पड़ेगी। सर इसका मतलब ये हुआ कि ये जो पाँच सौ तीस आया फाइव थ्री जीरो, ये क्या है बेटे? ये है परसेंटेज स्क्वायर। लिखना पड़ेगा आपको, लिखना पड़ेगा आप इसे। पाँच सौ तीस क्या लिखोगे? परसेंटेज स्क्वायर। यहां तक ठीक है? ठीक है सर, बहुत मेहनत हो गई, आज की क्लास लंबी चली गई, और लंबी नहीं चलेगी, अब ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद फिर ये क्लास कंटिन्यू होगी, पहली क्लास कंटिन्यू करना पड़ेगा ब्रेक के बाद हमको। ठीक है, तो यहाँ हो गया nine four three twenty six forty nine one forty four, सबको जोड़ दिया तो फाइव थर्टी परसेंट स्क्वायर। अब पर ये कितने साल का है टोटल मिलाकर, कितने साल का है? पाँच साल का। तो अब मुझे, अब मैं यहाँ समझा रहा हूँ, अब मुझे क्या करना पड़ेगा, five thirty percentage square divided by five, five three zero divided by five, तो ये आ गया one zero six percentage square. बस खत्म। This is one zero six percentage square, इसको बोला जाता है वेरिएंस। छोड़ो ना क्या वन जीरो पर, बस एक दिक्कत है, एक दिक्कत है, क्या डिवाइडेड बाय फाइव किया? यस। क्या एवरेज निकाली है? यस। बस एक समस्या है कि आपने यहाँ क्या कर रखा था, स्क्वायर कर रखा था, तो आपको क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट लगाना पड़ेगा।
तो ये आ गया ten percent, ten point two nine percent, ten point two nine percent. इसको क्या बोला जाता है? स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। फिर से बोल रहा हूं, डिवाइडेड बाय फाइव क्यों किया? क्योंकि एवरेज करना था। स्क्वायर रूट क्यों किया? क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ था, ठीक है। हालांकि इसका फॉर्मूला, मैं फॉर्मूले पे जा रहा हूं वापस। फॉर्मूला क्या है सुनना ध्यान से। Formula standard deviation of X is equal square root summation of x minus x bar square divided by n। Read कर पा रहे हो? ये तो ये है, ठीक है। X minus x बार, फिर से इस फॉर्मूले को रीड कर पा रहे हो? Yes sir. X minus x bar क्यों किया? क्योंकि सर मुझे डेविएशन निकालना। स्क्वायर क्यों किया? क्योंकि सर माइनस का साइन हटाना, इसलिए स्क्वायर कर दिया। डिवाइडेड बाय एन क्यों किया सर? एवरेज। और फिर स्क्वायर रूट किया सर, जो स्क्वायर जबरदस्ती लगाया था ना उसको हटाना तो पड़ेगा, इसलिए स्क्वायर रूट लगाया। तो चलो काम कर लेते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स आ गया five three zero percent square divided by five का स्क्वायर रूट। तो ये आ गया sir ten point three zero percent. This is standard deviation of X. अगर कोई क्लाइंट बोले कितना परसेंट कमा रहा है, सर जी थर्टीन परसेंट, क्या डेविएशन हो सकता है? यस, दस परसेंट ऊपर भी हो सकता है, दस परसेंट नीचे भी हो सकता है। This is standard deviation. Sir एक बार लिख लें क्या? Yes. Suppose expected return of Reliance is thirteen percent and standard deviation is, मन से लिख रहा हूँ, टू परसेंट। ये लिखने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है ना, ten point two percent. Suppose expected return of Reliance is thirteen percent and standard deviation is two percent. It means Reliance will provide return 13% but it may deviate by 2%, that is 13% plus minus 2%, मतलब 15% भी हो सकता है और 11% भी हो सकता है। तो रेंज मिल गया आपको कि कितना डेविएट हो सकता है। ठीक है, तो अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा है हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल रहे हैं हम। एक्सपेक्टेड रिटर्न अभी सिंगल स्टॉक का, और अगर मैं फॉर्मूले की बात करूं तो मैंने जो फॉर्मूला बताया हूं जितना भी, सबसे पहला अगर ध्यान से देखोगे मैंने जो फॉर्मूला लिखवाया हूँ, अभी पॉइंट नंबर 2 में पॉइंट नंबर 1 ही चल रहा है। इसमें सबसे पहले मैंने क्या किया, कैलकुलेट एनुअल रिटर्न निकाला। उसके बाद हमने क्या निकाला, expected return, summation of annual return divided by N. और उसके बाद क्या निकाला, स्टैंडर्ड डेविएशन। वो कैसे निकाला, summation x minus x bar square divided by N. कोई दिक्कत की बात है? नहीं सर। ब्रेक ले ले, उसके बाद 15-20 मिनट की क्लास रहेगी तो वो हो ही जाएगा, टेंशन खत्म हो जाएगा। तो सर एक बार ब्रेक ले ले क्या, आ, ब्रेक कंटिन्यू कर लेते हैं, 15-20 मिनट तो झेल लोगे ना, झेलना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है। तो ठीक है सर, 15 मिनट और लगेगा, 15 से 20 मिनट क्लास ही खत्म हो जाएगी। ठीक है सर, चलो ये किसके हिसाब से निकाला, on the basis of past data. आगे चल रहा, अब सुनो बेटे मेरी बात, हाँ जी ध्यान से सुनोगे अब बात। अब क्लाइंट बोलता है कि सर जी ये जो सब कुछ बता रहे हो आप, किसी भी आप एक्सपेक्टेड रिटर्न वो किसके हिसाब से बता रहे हो, वो बता रहे हो आप किसके हिसाब से, पास्ट डेटा के हिसाब से। आप पास्ट का डेटा यूज ही क्यों कर रहे हो, आप प्रोबेबिलिटी पे चले जाओ। हाँ मैंने कहा ये भी एक तरीका, प्रोबेबिलिटी तो हमने बहुत किया है। अब होता क्या था प्रोबेबिलिटी, मेरी बात समझ रहा, हमने एक सर्वे करवाया, हमारा ये मानना है कि जो रिलायंस का रिटर्न मुझे फ्यूचर में मिलेगा वो डिपेंड करता है कि इकोनॉमी क्या होने वाला है। और इकोनॉमी क्या हो सकता है? इकोनॉमी बूम हो सकता है, और क्या हो सकता है? नॉर्मल भी हो सकता है, और क्या हो सकता है? रेसेशन भी हो सकता है, रेसेशन। और करीब 1000 लोगों पे सर्वे करवाया हमने, तो 1000 में से कुछ लोगों ने कहा कि इकोनॉमी बूम होने वाला, 700 लोगों ने, 200 लोगों ने कहा कि इकोनॉमी क्या होने वाला, नॉर्मल, और 100 लोग कह रहे हैं कि यार रेसेशन आने वाला आने वाले दिनों में, आने वाले 5 साल में। कुछ लोगों का कहना इकोनॉमी बूम, कुछ लोगों का कहना इकोनॉमी नॉर्मल, कुछ लोगों का कहना इकोनॉमी रेसेशन। तो टोटल मिलाकर कितने लोगों का सर्वे करवाया था हमने? 1000 लोगों का फीडबैक फॉर्म भरवाया था। मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है, कितने प्रतिशत लोगों का यह कहना है कि इकोनॉमी बूम? सर 70%, 70% लोग कह रहे हैं इकोनॉमी बूम, 70%। कितने परसेंट लोग कह रहे हैं कि इकोनॉमी नॉर्मल? सर 20%। और कितने रेसेशन? 10%। आप इसको ऐसा लिख सकते हैं 0.7, 0.2, 0.1। It means economy boom होगी, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.7। इकोनॉमी नॉर्मल होगी, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.2। इकोनॉमी रेसेशन होगी, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.1। और हमारा ये मानना अगर इकोनॉमी बूम रहेगी तो रिलायंस रिटर्न भी तो अच्छा कमा कर देगा, और हमारा मानना है रिटर्न कितना कमा कर देगा? 25%। और यहां सर नॉर्मल में एक रिटर्न कितना मिलेगा? 10%। और रेसेशन में कितना कमा कर देगा? सिर्फ 2%, बस। It means 25% भी रिटर्न मिल सकती है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.7। 10% भी रिटर्न मिल सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.2। और 2% भी रिटर्न मिल सकती है, इसकी प्रोबेबिलिटी 0.1। और प्रोबेबिलिटी से रिटर्न का अगर टोटल करोगे तो क्या आ जाएगा? Expected return. अगर मैं कहूं एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकल सकता है? सिंपल, 25 into point seven plus ten into point two plus two into point one, इन सबको जोड़ देंगे तो एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा 25 into point seven, ten into point two, two into point one. तो ये आ गया कितना सर जी? 19.7%। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एक्सपेक्टेड रिटर्न इस तरह से निकाला जा सकता है, ये तो हमने पहले भी पढ़ा हुआ है। बस it means अब क्या कर रहे हो आप, निकालो expected return on the basis of probability, इसको बोला जाता है एक्स एंटी डेटा। और जबकि पहले जो कर रहे थे हम लोग, पॉइंट नंबर वन में वो क्या कर रहे थे, expect return and deviation on the basis of past data. आप क्या करेंगे, on the basis of future data, जिसको हम क्या बोलते, इसको क्या बोलते थे, एक्स पोस्ट डेटा, और उसको क्या बोलेंगे, ex ante data, anticipated. Okay sir, तो सर वो भी लिखवा लेंगे कि यस। बस उसमें खास बात क्या है मालूम है बेटे, उसमें हमें स्टेप नंबर वन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि रिटर्न तो दिया ही रहेगा, हमें स्टेप नंबर टू और थ्री निकालना है बस। सर लिख ले कि उसको भी लिखवा दे रहा हूँ बेटा, यहीं लिखवा दे। हम्म, पॉइंट नंबर लिखोगे two, on the basis of probability, उसको बोला जाता है ex ante data. Step number one, calculation of expected return, जिसको हम क्या बोलेंगे, X bar. Expected return is equal to, तो एन वाली बात नहीं है, सीधा summation of P X, simple है ये तो। Step number two, calculation of standard deviation, standard deviation of x is equal to summation of x minus x bar square divided by n ना होकर क्या हो जाएगा, प्रोबेबिलिटी। एन का तो मतलब ही नहीं बनता, ठीक है, बाकी और कुछ है नहीं है। तो चलो क्वेश्चन देख लेते हैं कि यह है क्वेश्चन। प्रोबेबिलिटी दिया है, रिटर्न दिया है, expect return, risk of single stock निकालना है। सर क्या टेबल बनाएंगे? यस।
हाँ जी, तो टेबल बनेगा आपका, एक बार टेबल बना लेते हैं। टेबल कैसे आएगा, ये, ये और ये टेबल। लेकिन अब हमको किस हिसाब से टेबल बनाना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी के हिसाब से। देख लो टेबल कैसा बनेगा। सबसे पहले लिख लेते हैं calculation of expected return and standard deviation. अब जो पहला कॉलम है ना बेटे, वो ईयर का नहीं रहेगा, पहला कॉलम रहेगा प्रोबेबिलिटी का, फिर x, फिर px, फिर x minus x bar, x minus x bar square into probability. तो पहला काम हम लोगों को क्या करना है बेटे, हम लोगों को पहला काम लिखना है प्रोबेबिलिटी। और प्रोबेबिलिटी चेक करो कितना कितना है, 25 30 20 25, 25 30 20 और 25, ठीक है जी। उसके बाद हम लोगों को क्या लिखना, x, x का मतलब रिटर्न, 25 15 10 5, 25 15 10 5, तो ये भी लिख लेते हैं, ठीक। बस आपको विशेष ध्यान क्या देना है, विशेष ध्यान, ध्यान ये देना है कि डिवाइडेड बाय 4 नहीं होगा, क्योंकि अधिकतर बच्चे यही गलती करते हैं। क्या इस क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटी है? यस। अगर प्रोबेबिलिटी तो कसम खाओ डिवाइडेड बाय एन कभी भी नहीं करेंगे, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो इसका नाम क्या जाएगा, पी एक्स, ठीक है। तो चेक करो 25 इंटू पॉइंट टू फाइव कितना आता है, तो आगे 6.25, 15 into point three, four point five, ten into point two, तो यहाँ कितना आ गया बेटे 2, और 5 इंटू पॉइंट टू फाइव, तो यहाँ कितना आ गया 1.25। अब इन सबको जोड़ लीजिए, ठीक है सर। अगर आप इन सबको ऐड करते हो तो सर इसका नाम क्या हो जाएगा बेटे, इसका नाम होगा summation of पी एक्स, हालांकि इसी को क्या बोला जाएगा, इसी को एक्स बार बोला जाएगा। 6.25 प्लस 4.5 प्लस 2 प्लस 1.25, तो ये आंसर कितना आ गया 14%। एक्स बार कितना आ जाएगा 14%। मैं फिर से बोल रहा हूं, क्या आपको डिवाइडेड बाय एन करना है? नहीं करना है। क्या ये एवरेज हो चुका है? यस। क्या प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर लिया? यस। ठीक है। अब सर इसके बाद क्या होता है बेटे, इसके बाद हमको करना होता है x माइनस एक्स बार, और x माइनस एक्स बार मतलब 25 माइनस 14, कितना डेविएशन हो सकता है बेटे? ये आ गया 11, ये कितना आ जाएगा 1, ये कितना आ गया माइनस फोर, और ये कितना आ गया माइनस नाइन। फिर मैंने आपसे क्या बोला था, मैंने आपसे ये बोला था इतना डेविएशन हो सकता है, कितना डेविएशन 11%, और इतना डेविएशन होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.25। 1% भी डेविएशन हो सकता है और इतना डेविएशन होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.3। ये भी डेविएशन हो सकता। अगर मैं कहता हूं चलो जी एवरेज डेविएशन निकालिए, एवरेज, और मैंने आपसे ये कहा था कि जब जब भी आप एवरेज डेविएशन निकालोगे ये हमेशा क्या आएगा जीरो, इसलिए हमें मजबूरी में क्या करना पड़ेगा स्क्वायर। सर एक बार हम एवरेज निकाल कर पता है क्या, सोच लो बेटे, एवरेज निकालोगे तो कसम खाओ कि जीरो ही आना है, इसलिए हमको क्या करना पड़ता है स्क्वायर करना पड़ता है। अब कुछ बच्चे ना एवरेज कैसे निकालते हैं, सुनना बेटे, अब देखो उनका दिमाग, और एवरेज कैसे निकालते हैं, सबको जोड़ देंगे डिवाइडेड बाय 4 कर देंगे। भाई डिवाइडेड बाय 4 कसम खाओ करना ही नहीं है। क्या ईयर दिया है? नहीं। क्या प्रोबेबिलिटी दिया तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इट मीन्स मैं स्टैंडर्ड डेविएशन का एवरेज कैसे निकालूंगा, मैं यहां रफ में कर रहा हूं। क्या 11% हो सकता है डेविएशन? यस। इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.25 प्लस क्या 1 हो सकता है? यस। इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.30। क्या माइनस फोर हो सकता है? यस। इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.20 प्लस क्या माइनस नाइन हो सकता है? यस। इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.25। अब करो इसको, जब भी ना प्रोबेबिलिटी दिया है तो एवरेज कैसे निकलेगा, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके टोटल कर लो, दिस इज एवरेज। और कोई शक ही नहीं है कि ये आपका जीरो ही आना है। 4 माइनस का sign into point two, nine minus का sign into point two five, zero, zero ही आना है बेटे। सर हमको ये दिखाना पड़ेगा क्या? बेटे नहीं, ये हम क्यों दिखाएंगे, ठीक। इसलिए अब हमारे सामने क्या हो जाएगा, x minus x bar square करना पड़ेगा। तो 11 इंटू इक्वल टू, तो बोलो बेटे ये कितना हो गया 121, ये तो 1 ही होता है, ये 16 और ये 81। मतलब आपकी रिटर्न इतनी वेरी हो सकती है और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.25, इतनी भी वेरी हो सकती है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.3। तो सर अब क्या करना पड़ेगा, क्या डिवाइडेड बाय 4 करेंगे? फिर से नहीं करेंगे, फिर हमको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी से। तो अब जो आएगा इसका नाम क्या रहेगा, x minus x bar square into probability, मतलब 121 इंटू पॉइंट टू फाइव, तो आ गया 30.25, तो पॉइंट थ्री ही होगा, ये आ गया 3.20 और ये आ गया 20.25। अब क्या करना है सर, अब हम ऐड कर लेते हैं। सर ऐड करने के बाद जो आएगा उसको क्या बोलेंगे, summation of x minus x bar square into probability. तो ये आ गया 54 परसेंटेज स्क्वायर। तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स का फॉर्मूला है क्या, इसको अच्छे से लिख लेते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स का फॉर्मूला है summation of x minus x bar in to probability, तो 54 परसेंटेज स्क्वायर। तो finally standard deviation of x, तो ये आगे बेटे 7.35 परसेंटेज। सिंपल है। इट मीन्स अगर मैं कहूँ इस क्वेश्चन में बताइए एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना है, तो आंसर कितना जाएगा 14%। और बताइए रिस्क कितना है, तो रिस्क का आंसर आ जाएगा 7.35%। चलो जी, एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन सीख रहे थे और अभी पोर्टफोलियो का सीखा नहीं है, अभी किसका सीख रहे थे, सिंगल स्टॉक। तो सिंगल स्टॉक का जब भी आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न या स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना होगा, सबसे पहले चेक करना होगा कि डेटा कौन सा दिया है। पास्ट डेटा दिया है जिसको मैं बोल रहा हूँ एक्स पोस्ट डेटा, या प्रोबेबिलिटी वाला डेटा दिया है जिसको मैं बोल रहा हूँ एक्स एंटी डेटा। अगर पास्ट का डेटा दिया है तो बस याद रखना डिवाइडेड बाय एन होगा।
अगर एक्स एंटी डेटा दिया, प्रोबेबिलिटी वाला दिया, तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर कहूँ क्या ये हम निकालना सीख लिए हैं? Yes, expected return and standard deviation. तो अगर देखा जाए तो बात खत्म हो चुकी है, लेकिन एक छोटा सा पॉइंट है वो डिस्कशन कर लेता हूँ। वो पॉइंट नंबर हमारा टू में ही आएगा। पहला तो इंट्रोडक्शन था, पॉइंट नंबर टू कर रहा है एक एक्सपेक्ट, इसी में एक नोट लिख लेना, उससे कुछ मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। ठीक है सर। सर क्या है नोट? नोट लिखोगे? Concept of coefficient of variation. हाँ जी सर, ये क्या चीज़ है? इसको आप प्यार से क्या बोलते हो सर? इससे बोलते हैं हम सीवी। इस पे कोई एग्जांपल नहीं करूंगा, एक कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बेटे मान लो दो स्टॉक है, स्टॉक ए और स्टॉक बी, और हमको क्या दिया है? एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ है। एक का कितना परसेंट है? ट्वेंटी परसेंट, और एक का कितना है? Thirty percent. It means अगर मैं स्टॉक ए में पैसा लगाऊं, जितना भी पैसा लगा रहे हो, तो स्टॉक ए में कितना प्रतिशत कमाओगे आप? बीस परसेंट। जबकि स्टॉक बी में लगाता हूं तो ट्वेंटी परसेंट नहीं कमाएंगे, थर्टी परसेंट कमाएंगे। और मैं आपसे, आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, बताइए हमें किस स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए, स्टॉक ए की स्टॉक बी? और आपका आंसर क्या रहेगा? आपका आंसर रहेगा सर स्टॉक बी में लगाइए। क्यों स्टॉक बी में लगाइए सर? ज्यादा, बिल्कुल सही है, एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या होना चाहिए? ज्यादा। अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न ज्यादा है तो हम उस हिसाब से काम करेंगे, उस स्टॉक में पैसा लगाएंगे। दूसरा डेटा और दे रहा हूं, स्टैंडर्ड डेविएशन, इसका दस परसेंट और इसका आठ परसेंट। सिर्फ डेविएशन देखिए, डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब होता है रिस्क। सिर्फ रिस्क देखकर बताइए, सिर्फ डेविएशन देखकर बताइए कि किस स्टॉक में पैसा लगाओगे। सर स्टॉक बी, क्यों स्टॉक बी? सर इसमें रिस्क कितना है? टेन परसेंट, इसमें रिस्क कितना है? Eight percent. और एक बात तो सच है, और सच ये है कि जिसमें रिस्क कम है उसमें पैसा लगाना चाहिए। तो हमें उस हिसाब से किसमें पैसा लगाना चाहिए? स्टॉक बी, क्योंकि स्टॉक बी में डेविएशन कितना परसेंट है? Eight percent.
अगर आप दोनों के हिसाब से बताइए तो 100% स्टॉक बी में ही पैसा लगाएंगे। उसकी वजह क्या है? एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा है और रिस्क कम है स्टॉक बी, कोई शक ही नहीं है। अगर क्वेश्चन आता तो मैं यही जवाब देता, स्टॉक बी में we should invest in stock B because higher expected return and lower standard deviation. Question में तो तब फंसोगे। ये लो बेटे, अब आ गया कॉन्फ्लिक्ट, और कॉन्फ्लिक्ट क्या कह रहा है बताओ? रिटर्न के हिसाब से कौन से स्टॉक में पैसा लगाओगे? बी। पर रिस्क किस में कम है? ए। तो रिटर्न कहता है कि बी में पैसा लगाओ, रिस्क कहता है कि ए में पैसा लगाओ। बस अब यहां कॉन्फ्लिक्ट, यहां समझ में नहीं आ रहा। रिटर्न के हिसाब से बोलूं तो बी अच्छा, रिस्क के हिसाब से बोलूं तो ए अच्छा, क्योंकि रिस्क कम होना चाहिए, रिटर्न ज्यादा होना चाहिए। अब आपको दिक्कत है, अब आपको एक रेशियो निकालना पड़ेगा। कॉमन सेंस से तो समझ में आ रहा है, पर रेशियो निकालूंगा। अब देखो मैं रेशियो कौन सा निकाल रहा हूं, बोला बेटे डेविएशन कितना है, 10% डिवाइडेड बाय 20%, आंसर आ गया 0.5। यहाँ क्या लिखा ऊपर स्टैंडर्ड डेविएशन, नीचे क्या लिखा एक्सपेक्टेड रिटर्न। एक्सपेक्टेड रिटर्न और ये स्टैंडर्ड डेविएशन 0.5। क्या आप इसको रीड कर सकते हो? इसको 0.5 को रीड करके बताओ, रेशो आता है ना सर, रीड करने की कोशिश कर रहे हैं सर। एक परसेंट रिटर्न कमाएंगे एक परसेंट, तो डेविएशन कितना हो जाएगा 0.5%। बात समझ रहा है? एक रुपया कमाओगे, मान लो आपको एक रुपया कमाओगे तो 50 पैसे का फ्लक्चुएशन है, 50 पैसे ज़्यादा भी हो सकता है, 50 पैसे कम भी हो सकता है। दिस इज, इसी को बोला जाता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन 0.5। ऐसा इसका भी करते हैं, 16 डिवाइडेड बाय 30, आंसर कितना आ रहा 0.533। यहां एक रुपया कमाएंगे तो फ्लक्चुएशन 50 पैसे का नहीं है, ज़्यादा फ्लक्चुएशन है, ज़्यादा रिस्क है, 53 पैसे का डेविएशन, 53 पैसा। तो बताओ बेटे, एक रुपए के पीछे यहाँ 50 पैसे का फ्लक्चुएशन है और यहाँ 53 रुपए का फ्लक्चुएशन है, यहाँ रिस्क 50 पैसे का, यहाँ 50, क्या ज़्यादा अच्छा सर? स्टॉक है। मैंने क्या निकाला? मैंने निकाला risk, risk with respect to return. Return और रिस्क दोनों को, को साथ में जोड़ के एक रेशियो निकाला। हालांकि इसको कुछ बोला जाता है, इसको बोला जाता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। अगर मैं सीवी निकाल रहा हूं 0.6, तो क्या आप इसको रीड कर सकते हो? हाँ सर, एक रुपए के पीछे, एक परसेंट के पीछे 0.6% का डेविएशन है। This is CV. It means CV क्या है? सीवी है risk with respect to return.
और कौन सा ज़्यादा रिस्की कहलाएगा, जिसका सीवी ज़्यादा है वो ज़्यादा रिस्की है, और कौन सा हम सेलेक्ट करेंगे स्टॉक, जिसका सीवी कम है वो स्टॉक हम सेलेक्ट करेंगे। ठीक है जी, ओके सर, इस पर लिख ले क्या थोड़ी सी बहुत बात है, यस लिखोगे मेरे से sir, coefficient of variation means risk with respect to return. It is calculated as under. Formula CV का लिख देता हूँ, standard deviation divided by expected return, या इसे और कैसे लिखा जाता है, स्टैंडर्ड डेविएशन, ये पहले भी पढ़ा होगा एक्स बार। और finally higher CV means higher risk, and क्या लिख सकते हैं, we select the stock having lower CV. बस जी आज के लिए बहुत है। अगली क्लास में करेंगे क्या, अगली क्लास में सिर्फ क्वेश्चंस होगा, कॉन्सेप्ट्स कुछ नहीं होगा। आज की क्लास लंबी चली गई है, पर अगली क्लास एक एक घंटे की होगी, आगे से एक घंटे की क्लास होगी। आज कॉन्सेप्ट्स ज़्यादा थे इसी वजह से। और नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चंस ही हो गए एक्सपेक्ट रिटर्न निकालने के और कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन वाले क्वेश्चन हो गए। ठीक है, तो आप तैयार हो जाइए, कल मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, thank you so much.